PHP को यूज़ करके हम लोग employ data automation software create कर रहे थे या फिर एक वेब बेस्ड एप्लीकेशन क्रिएट कर रहे थे। और अभी हमें यहाँ पे इस फॉर्म के डेटा को PHPMyAdmin के database के अंदर स्टोर करना है, जिसे फॉलो अप करते हुए इतना काम हमने यहाँ पे पूरा कर लिया। अगर आपने इस सीरीज़ को अब तक फॉलो अप नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप बाकी वीडियोस को भी चेकआउट कर सकते हो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ऑलराइट, सो अब तक हमने यहाँ पे अपने फॉर्म के सारे फील्ड्स को नेम प्रोवाइड कर दिया है और हमारे सबमिट बटन को, जो कि हमारा सेव है, उसका नेम मैंने यहाँ पे सेव कर दिया है, ठीक है, यानी कि नेम मैंने उसका सेव प्रोवाइड कर दिया है। अब हमें फाइनली इसके डेटा को database के अंदर स्टोर कराना है। मेक श्योर आपने लास्ट वीडियो को चेक किया हो, अगर नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप लास्ट वीडियो को देखें ताकि आप यहाँ तक पहुँच सको। ऑलराइट, सो ये हमारा पड़ा हुआ है एम्प्टी। यहाँ पे मैं आता हूँ अपने कोड के अंदर और लास्ट में आकर के मैंने स्टार्ट कर दिया यहाँ पे PHP एंड इस जगह पे बंद कर दिया हमने PHP को। अब इसको लॉजिकली समझो क्या होना चाहिए। जब भी यूज़र यहाँ पे डेटा को फिल करे और इस सेव के बटन के ऊपर क्लिक करे तो यहाँ पे जो डेटा है वो एंट्री गायब हो जाए, यानी कि वैनिश हो जाए और वो जाकर के हमारे इस टेबल के अंदर स्टोर हो जाए। फिर से सुनो, जब इस बटन के ऊपर क्लिक होगा तो database के अंदर स्टोर होगा, यानी कि जो भी कोड हमें करना है वो इस बटन के क्लिक होने पे करना है, राइट। तो इस चीज़ के लिए मैंने यहाँ पे क्या लिखा, सबसे पहले तो इसको जूम कर लेते हैं और यहाँ पे आकर के मैंने लिखा इफ, अगर इस सेट, इस सेट का मतलब होता है क्या ये सेट हुआ है, यानी कि कुछ ऐसा क्लिक करने के बाद जिस तरीके से बटन अंदर की तरफ जाता है ना नॉर्मल डिज़ाइन में, क्या इसके ऊपर क्लिक हुआ है, इफ इस सेट, कि अगर इसके ऊपर क्लिक हुआ है किसके ऊपर, वो हम यहाँ पे स्पेसिफाई करेंगे। यहाँ पे एक वेरिएबल चाहिए होता है तो dollar underscore post, post capital में ही रहेगा और जैसे ही एंटर प्रेस करोगे ये अपने आप ऐसा फिल हो जाएगा। ब्रैकेट्स को कम ज़्यादा मत करना अपने अकॉर्डिंग, वरना काम नहीं करेगा। अब इस जगह पे एक वैल्यू पास करनी है, कौन सा, जो भी आपने बटन बनाया है ना, इनपुट टाइप सबमिट जो भी है आपका, हमारे केस में ये रहा सेव, हमने उसका नाम दिया था। तो नीचे आता हूँ मैं और इस जगह पे आपको सेव सिंगल कोट के अंदर लिखना है। तो अब ध्यान से देखो इसका मीनिंग क्या बनता है। इफ इस सेट, अगर क्लिक होता है, अगर ये बटन सेट है, इसके ऊपर प्रेस हुआ है, किसके ऊपर, सेव बटन के ऊपर, कौन से मेथड की हेल्प से, पोस्ट मेथड की हेल्प से, तो क्या कर, अगर इस बटन के ऊपर क्लिक होता है तो क्या कर। मैंने कहा ज़्यादा कुछ नहीं, वैल्यूज़ को नीचे बुला ले। कौन सी वैल्यू को, जो भी यूज़र हमें यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा है इस जगह पे, ये आप देख रहे हो आईडी, ये तो ऑटोमेटिकली जनरेट करवा लूँगा मैं। जो भी उसने हमें नाम लिख करके दिया है इस जगह पे, जो भी उसने अपना नाम बोला, जो जेंडर बोला, जो ईमेल बोला, वो बुलाना है हमें, ठीक है। तो इस फील्ड्स के हमने नेम इसीलिए प्रोवाइड किए थे ताकि नीचे हम उसको PHP के अंदर कॉल कर सके। क्या नेम दे रखा है इसका, नेम का है नेम, जेंडर का है जेंडर, ईमेल का है ईमेल। तो मैं नीचे आता हूँ और यहाँ पे आकर के मैंने कहा डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट कि भाई पोस्ट मेथड की हेल्प से बुला ले, किसको, नेम को, ठीक है। अब ये जो नेम है ये एग्जैक्ट आपका फील्ड का जो आपने नाम दिया है वो उसके साथ मैच करना चाहिए। मैं इसको कॉपी करके पाँच छः बार पेस्ट कर देता हूँ। तो अगला हो गया हमारे पास, यहाँ पे देख लेते हैं क्या क्या है। पहला तो दे दिया हमने नेम, इसके बाद है जेंडर, देन है हमारे पास ईमेल। स्पेलिंग अगर कैपिटल है तो कैपिटल रखे, स्मॉल है तो स्मॉल रखे। तो यहाँ पे मैंने कर दिया इसको जेंडर और इस जगह पे कर दिया मैंने उसको ईमेल। और ऊपर आते हैं स्क्रॉल करके, ईमेल के बाद है हमारे पास यहाँ पे डिपार्टमेंट, कॉपी कर लेता हूँ, और उसके बाद है एक एड्रेस। तो यहाँ पे आकर के मैंने कहा इसको डिपार्टमेंट और इसके बाद है मेरे पास यहाँ पे एड्रेस। तो मेक श्योर आप स्पेलिंग्स वगैरह को यहाँ पे करेक्ट ज़रूर रखें। अब इससे क्या हो गया, मैंने आईडी को छोड़ करके बाकी सारी वैल्यूज़ को अपने फॉर्म से PHP के ऊपर कॉल कर ली, जब भी इस सेव बटन के ऊपर क्लिक होगा तब, ठीक है। तो अब सारे के सारे वैल्यूज़ मेरे पास यहाँ पे आ चुके हैं, लेकिन नीचे अगर मैं इसको वेरीफाई करने बैठूंगा तो ये पूरा का पूरा मुझे बार बार लिखना पड़ेगा, जो कि कॉम्प्लिकेटेड है। सो इट्स बेटर कि इसको एक वेरिएबल के अंदर स्टोर कर दिया जाए। तो डॉलर नेम नाम का एक वेरिएबल मैंने यूज़ कर लिया। अब ऐसा कुछ नहीं है कि यहाँ पे आपको वही लिखना है जो आपने अंदर लिखा है, नो, ये बिल्कुल आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप चाहें तो ई एम पी नेम कर लो, आप एन रख लो, फ़र्क नहीं पड़ता। वेरिएबल के नाम लिखना ये आपकी मर्जी है, ठीक है। इसका अंदर वाले नाम से लेना देना कुछ भी नहीं है, ये बेसिकली आपके फील्ड के नेम से मैच होने चाहिए और बाहर आप जो मर्जी रख लो। तो मैं सेम ही रख लेता हूँ, अंडरस्टैंडिंग के लिए ईजी रहेगा। डॉलर जेंडर को मैंने जेंडर नाम के वेरिएबल में रख दिया, डॉलर ईमेल बना करके मैंने इसके अंदर ईमेल स्टोर कर लिया, dollar department and dollar address. इसको प्रॉपरली अलाइन कर लेते हैं। सबसे ज़्यादा स्पेलिंग किसकी है, आई थिंक डिपार्टमेंट की है। बाकियों को भी इसके अकॉर्डिंग अलाइन कर लेते हैं ताकि कोड को अंडरस्टैंड करना हमारे लिए ईजी रहे। ऑलराइट, सो इतने के हेल्प से हमारे पास सारा डेटा यहाँ पे नीचे पोस्ट मेथड की हेल्प से मिल जाएगा। अब हमें इन डेटा को database के अंदर स्टोर कराना है, लेकिन उससे पहले मैं आपको डोमेन रेसर के बारे में बताना चाहूँगा। अगर आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन लेकर के आना चाहते हो, आपको अपने लिए एक डोमेन नेम, एक होस्टिंग की रिक्वायरमेंट है, तो आप डोमेन रेसर डॉट कॉम पर आकर के उन सर्विसेज को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो।
आप यहाँ पे रीड कर सकते हो, डोमेन रेसर आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करते हैं, pure SSD disk space, free SSL certificate secured and twenty time server आपका फास्ट रहने वाला है। प्राइसिंग प्लान की अगर हम बात करें तो बेसिक प्लान स्टार्ट होता है फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से। इसके अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, एक जी बी एस एस डी की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, पाँच जी बी की बैंडविड्थ है और लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। पर्सनल प्लान के अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड एस एस डी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, बैंडविड्थ अनलिमिटेड है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और प्रीमियम एसईओ टूल आपको फ्री मिलता है। सिल्वर प्लान के अंदर आप तीन वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। एडवांस प्लान के अंदर आपको एक डोमेन नेम फ्री मिल जाता है, अनलिमिटेड वेबसाइट्स को यहाँ पे होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। और इन तीनों ही प्लान में आपको प्रीमियम एसईओ टूल फ्री मिलता है। तो आप अपने बजट, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से डोमेन रेसर डॉट कॉम पर आकर के प्लान्स को सेलेक्ट कर सकते हो। ऑल राइट, जैसे ही हमने सारे डेटा को यहाँ पे बुला लिया, जो भी इनपुट टाइप नेम के अंदर टाइप हुआ है वो यहाँ आया PHP के अंदर और यहाँ से स्टोर हो गया इस नेम के अंदर। तो हम डायरेक्टली इनको कॉल कर सकते हैं। सारे डेटा को गेट कराने के बाद पोस्ट मेथड की हेल्प से नीचे आते हैं हम लोग और एक क्वेरी को रन कराना है। तो डॉलर क्वेरी, ये एक वेरिएबल है, क्वेरी की जगह पे कुछ और आप लिख सकते हो। डबल कोट के अंदर मैंने यहाँ पे अपना क्वेरी स्पेसिफाई किया। इस डबल कोट के अंदर कैपिटल स्मॉल का कोई चक्कर नहीं है, मैं भले ही कैपिटल में लिख रहा हूँ, आप स्मॉल में भी लिखोगे तो भी आपका काम करेगा। तो मैंने यहाँ पे लिखा इंसर्ट इनटू और इसके बाद आपके टेबल का नाम। हमारे केस में हमारे टेबल का नाम क्या है, फॉर्म नाम दे रखा है, आपने जो भी नाम दे रखा हो वो करे। मैंने कहा भाई इंसर्ट करना है, किसमें इंसर्ट करना है, फॉर्म में। इस फॉर्म को भी आप कैपिटल में रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, सेम आपका कलर कॉम्बिनेशन वही रहेगा। बट क्योंकि वहाँ पे मैंने स्मॉल में लिखा हुआ है ना डेटाबेस के अंदर, ये आप देख सकते हो, डेट्स वाई मैं यहाँ भी स्मॉल कर रहा हूँ। वैसे आप कैपिटल भी इस जगह पे कर दोगे तो भी ये काम कर जाता है, बट इट्स बेटर कि आप मैच करते हुए चले। अब इसके बाद आपको फील्ड के नेम प्रोवाइड करने हैं, कौन से कि भाई वैल्यूज़ क्या इंसर्ट करनी है। तो इस जगह पे आ जाओ, मैंने कहा पहला इंसर्ट करना है एम्प्लॉय नेम, फिर जेंडर, फिर ईमेल, डिपार्टमेंट, एड्रेस। ये एज इट इज़ स्पेलिंग आपको कैपिटल स्मॉल का यहाँ पे ध्यान देना है। तो मैंने कहा E M P name insert करना है, यानी कि इस फील्ड में पहली वैल्यू इंसर्ट करनी है। इसके बाद E M P underscore gender insert करना है। यहाँ पे आके देखते हैं E M P name, E M P gender, email, department. अगला मैंने कहा E M P email comma then E M P department comma और इसके बाद आई थिंक एड्रेस है, yes E M P underscore address. तो मैंने कहा E M P underscore address कि भाई इंसर्ट करना है, इंसर्ट इनटू इस टेबल के अंदर डेटा इंसर्ट करना है। किन फील्ड्स में इंसर्ट करना है, जो भी मैं पहला बोलूँगा वो उसका नाम होगा, उसके बाद जो मैं बताऊँगा वो जेंडर है, उसके बाद ईमेल है, फिर डिपार्टमेंट है, फिर एड्रेस है, ये मैंने कहा। और इसके बाद वैल्यूज़। ध्यान दे, वैल्यू नहीं है, वैल्यूज़ है, एस लगा है कि भाई इन फील्ड्स के अकॉर्डिंग वैल्यूज़ को पास करना है। अब वैल्यूज़ क्या आएंगी, जो भी बंदा यहाँ पे टाइप कर रहा है ना, जो इधर टाइप कर रहा है वो नेम में जाकर स्टोर हो जा, जो इस जगह पे टाइप कर रहा है वो जेंडर में जाकर स्टोर हो जा, और इन वैल्यूज़ को हम नीचे बुला चुके हैं और उनको अलग-अलग वेरिएबल में स्टोर करा चुके हैं। तो यहाँ से आपको कर लेना है कॉपी और यहाँ पे सिंगल कोट की हेल्प से उसको पेस्ट कर देना है। मैंने कहा एम्प्लॉय नेम में जो भी इसमें आकर के स्टोर हुआ है उसको कर दे सिंगल कोट के अंदर, नीचे एक कॉमा लगेगा एंड इसके बाद यहाँ पे दूसरा। देन मैंने कहा जो भी जेंडर है वो सेकंड नंबर पे है, इसके बाद यहाँ पे comma, again single quote, then हमारा है ईमेल, पेस्ट किया। जूम कम कर लेते हैं थोड़ा सा ताकि आपको ये एक ही लाइन में दिखे और प्रॉपरली अंडरस्टैंडेबल रहे। अगेन सिंगल कोट, ईमेल के बाद है हमारे पास यहाँ पे डिपार्टमेंट और इसके बाद है हमारे पास यहाँ पे एड्रेस। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे एड्रेस को भी कर लिया कॉपी, इस जगह पे आकर के पेस्ट कर दिया। तो ओवरऑल क्वेरी क्या बनी, इंसर्ट इनटू टेबल का नाम, इन फील्ड्स के अंदर डेटा को इंसर्ट करना है, उसके अकॉर्डिंग वैल्यूज़ को इंसर्ट करना है एंड आपके वेरिएबल्स का नाम। ये हमारी बन गई क्वेरी। अब क्वेरी को लिख देने से नहीं चलता, क्वेरी को एग्जीक्यूट कराना पड़ता है PHP के अंदर, तब जा करके ये क्वेरी हमारी रन करेगी। तो क्वेरी को एग्जीक्यूट कराने के लिए हमारे पास ऑलरेडी एक फंक्शन अवेलेबल है, MySQL underscore query, और इसको यहाँ पे दो पैरामीटर्स चाहिए होते हैं। पहला पैरामीटर इसको चाहिए होगा आपके कनेक्शन फाइल के अंदर आपने क्या एस्टैब्लिश किया है वेरिएबल वो, जो कि है हमारे केस में डॉलर कॉन, जो भी आपने लिखा हो वो पहला पैरामीटर आपका यहाँ पे पेस्ट करो। दूसरा पैरामीटर जो भी आपने ऊपर वेरिएबल नेम बनाया है वो कॉपी करो, यहाँ पे आकर के पेस्ट कर दो कि भाई कनेक्शन चेक कर ले और क्वेरी को चला दे उस डेटाबेस के हिसाब से। अब अगेन ये सारा कुछ ना लिखना पड़े तो इसको भी एक वेरिएबल के अंदर स्टोर कर लेते हैं। मैंने डेटा नाम के वेरिएबल के अंदर स्टोर कर लिया। अब या तो ये इंसर्ट करेगा या नहीं करेगा। अगर इंसर्ट हुआ है तो इसको मालूम है, इसकी हेल्प से डेटा को पता है कि क्वेरी चली है या नहीं चली है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे नीचे आता हूँ और मैंने कहा इफ़, अगर, अब थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, डॉलर डेटा, अगर डॉलर डेटा यानी कि अगर ये हो गया, इफ़ डॉलर डेटा अगर सक्सेसफुली हो गया तो ये काम कर। फिलहाल के लिए मैंने कहा क्या कर, सिंपली इसको इको करा दे। क्या इको करा दे, डेटा इंसर्टेड इनटू डेटाबेस, या फिर हमने मैसेज सेव लिखा हुआ है तो यहाँ भी हम सेव कर देते हैं, डेटा सेव्ड इनटू डेटाबेस।
आप अपने हिसाब से मैसेज को यहाँ पे रखोगे। अब या तो डेटा सेव हुआ होगा या नहीं हुआ होगा। तो दूसरा मैसेज है हमारा एल्स कि अगर नहीं हुआ, नॉट एल्स इफ, नॉर्मल सा एल्स, कि अगर इंसर्ट नहीं हुआ तो क्या कर, मैंने कहा फिर से इको कर। क्या इको कर, फेल्ड टू सेव डेटा। ठीक है, सिंपल। जूम कम कर देता हूं ताकि आप सारा कुछ देख सको। ये हमारा ओवरऑल यहाँ पे कोड बना है कि अगर इंसर्ट होता है तो ये मैसेज दे, नहीं होता है तो ये मैसेज दे। सारा कुछ आपने करेक्ट लिखा है, फील्ड के नेम करेक्ट लिखे हैं तो इंसर्ट हो जाएगा। यहाँ पे आकर के मैं इसको एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ और रिफ्रेश करने के बाद फटाफट से इसको मैं यहाँ पे फिल कर रहा हूँ। जेंडर मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ पे मेल, ईमेल एड्रेस प्रोवाइड कर दिया, एक डिपार्टमेंट प्रोवाइड करते हैं और एड्रेस प्रोवाइड करते हैं। ऑलराइट, सारे डिटेल्स मैंने प्रोवाइड कर दिए हैं। सिंपली हमें यहाँ पे सेव के ऊपर क्लिक करना है। तो नीचे या ऊपर किसी भी कोने में ढूंढ लेना, एक मैसेज आपको मिलेगा। हमारे डिज़ाइन के हिसाब से ऊपर मैसेज मिल रहा है हमें, डेटा सेव्ड इनटू database. अब इसके ऊपर भरोसा कभी मत करना, मैसेज देता है बट कई बार इंसर्ट नहीं होता अगर आपने मिस्टेक किया होगा तो। मैं आता हूँ यहाँ पे ब्राउज के ऊपर क्लिक करूँगा तो ये रिफ्रेश हो जाएगा। कहता है एम्प्लॉय का नेम क्या है, Cyber Warriors. जेंडर क्या है उसका, मेल। एम्प्लॉय की ईमेल क्या है, ये। डिपार्टमेंट क्या है, आईटी। एम्प्लॉय का एड्रेस क्या है, पुणे। जो भी आपने टाइप किया होगा ना वो आपको प्रॉपरली यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब ये जो है ना मेरे केस में प्रॉपरली इंसर्ट हो गया। मैंने जानबूझ के एक एरर छोड़ा था ताकि वो आए और मैं आपको सिखा सकूं। बट एनीवेज मैं आपको बताता हूँ बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम क्या आएगा। जेंडर में मेल उनका इंसर्ट नहीं हुआ होगा, यहाँ पे येस नो या ऑन ऑफ यहाँ पे इंसर्ट हुआ होगा। सेम डिपार्टमेंट में। क्यों? क्योंकि इसके अंदर हमने कुछ टाइप नहीं किया, कुछ वैल्यूज़ को सेलेक्ट किया है डायरेक्टली, तो ये इस तरीके से इंसर्ट नहीं होती। जिनका एरर आया है वो देख लो और बाकी लोग भी सीख लो क्या करना है इस केस में। आप देख सकते हो जेंडर, यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस हमने दे रखे हैं। पहले वाले के अंदर मैंने एक वैल्यू छोड़ दिया ऑप्शन के अंदर जा करके कि भाई अगर बंदा सेलेक्ट ही नहीं करता तो लिख दे नॉट सेलेक्टेड, database के अंदर ये स्टोर कर दे। ठीक है, इस जगह पे आकर के मैंने इसको वैल्यू प्रोवाइड किया मेल, कि database के अंदर मेल यहाँ पे इंसर्ट होना चाहिए, और अगर फीमेल पे टिक लगता है तो database के अंदर फीमेल जाएगा। सेम विद अदर्स। ठीक है, यहाँ पे आप कैपिटल स्मॉल जैसा लिखोगे वो आपका database में जा कर के स्टोर होगा। तो मेक श्योर आप यहाँ पे वैल्यूज़ प्रोवाइड ज़रूर करें। सेम आपको करना है इसके लिए भी, तो मैं फटाफट से इसको भी यहाँ पे फिल कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे इन ऑप्शंस को भी वैल्यू प्रोवाइड कर दिया है और जो भी मेरा मैसेज था ना वो एज इट इज़ यहाँ पे रख दिया। अब इससे क्या होगा ना, मैं आपको अभी करके दिखाता हूँ। मैंने फटाफट से यहाँ पे दूसरी एंट्री पास की और मैंने यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट ही नहीं किया और सिंपली मैं सेव के ऊपर क्लिक करता हूँ। यहाँ पे आकर के ब्राउज पे क्लिक करूँगा तो आप देखोगे सेलेक्ट जेंडर यहाँ पे लिख करके आ रहा है, ठीक है, या फिर नॉट सेलेक्टेड जो भी आपने लिखा हो। एक बार वेब ब्राउज़र की हिस्ट्री को क्लियर करना तो प्रॉपर तरीके से ये काम करेगा। तो आप देख सकते हो कि ये डेटा हमारा database के अंदर फॉर्म का प्रॉपरली यहाँ पे इंसर्ट हो चुका है। I know इसके अंदर काफ़ी सारी कमी अभी बाकी है, जिसको हम आने वाले टाइम में सही करेंगे और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ मेरे स्टेप्स को फॉलो करके आपने अपने फॉर्म के डेटा को database के अंदर स्टोर कर लिया होगा और ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.